नमस्कार, मैं जीशान जावेद, आप देख रहे हैं news network today.
Rewa में एक लंबे समय बाद ब्राइडल महोत्सव का आयोजन किया गया। अपने आप में काफ़ी अद्भुत रहा। वजह नारी शक्ति के रूप में पहचाने जाने वाली पूरे देश भर में सुधा चंद्रन फिल्म और टीवी मेकअप आर्टिस्ट इस मौके पर खास तौर से रीवा में मौजूद थी। डांस की शौकीन सुधा चंद्रन का बचपन में ही पैर कट गया, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। आज नारी शक्ति के रूप में लोगों ने उन्हें पहचानते हैं। उनका कहना है, आज महिलाएं हर क्षेत्र में आपको अपना एक नया मुकाम बनाती दिखाई देंगी। आज की लड़कियां लड़कियां नहीं सुनामी हैं, जहां भी जाएंगी अपनी छाप छोड़ देंगी। मेरा पैर एक एक्सीडेंट की वजह से दसवीं क्लास में ही कट गया था। पैर कट जाने के बावजूद मैंने हार नहीं मानी। मैं बचपन से ही डांसर बनना चाहती थी। मैंने कथक सीखा, डांस के क्षेत्र में एक मुकाम बनाया। मेरी जीत थी, मैं कर सकती हूँ। लड़कियाँ कुछ भी कर सकती हैं, मैंने करके दिखाया, जिसकी वजह से एक फिल्म बनी मयूरी, जो मेरे ऊपर ही आधारित थी। उस फिल्म ने मुझे पूरे देश भर में पहचान दिखाई। उसके बाद टीवी सीरियल आया कहीं किसी रोज नागिन, बिग बॉस, जिसने मुझे लगातार आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया। दर्शकों ने मुझे बेहद प्यार दिया। आज मैं जो कुछ भी हूँ अपने चाहने वालों की वजह से हूँ। आज की लड़कियाँ जो भी ठान लें उसे पूरा कर सकती हैं। मुझे यह कहने में कोई भी संकोच नहीं। यह कहना था रुपहले पर्दे और टीवी का बेहद चर्चित नाम सुधा चंद्रन का, जो रीवा पहुंची थी महिलाओं के कार्यक्रम में, जिसमें ब्राइडल शो था, रैंप वॉक था, ट्रेनिंग कैंप था, उसके समापन के अवसर पर पुरस्कार वितरण करने। जिस तरीके से सुधा चंद्रन की एंट्री हुई, रीवा की ब्यूटी के क्षेत्र की तमाम वो चेहरे जो समय-समय पर हर जगह मौजूद रहते हैं, वहां पर नजर आए। उनके सामने उन्होंने अपना परफॉर्मेंस किया, जिसे सुधा चंद्रन ने खुले दिल से सराहा। उनका कहना था, किसी जमाने में फैशन मुंबई में ही जाना जाता था, आज छोटे-छोटे शहरों ने इस क्षेत्र में अपना एक मुकाम बना लिया है। इतनी सारी महिलाओं को देखकर मुझे बेहद आश्चर्य हो रहा है। इस तरीके से टैलेंट बहुत कम जगह देखने में नजर आता है।
अभी आप देख रहे थे ब्राइडल महोत्सव की कुछ बड़ी झलकियां। जिस तरीके से मुशीर खान, अंजुम जावेद, अभिषेक श्रीवास्तव, आयशा खान, आशी खान, शिल्पी गुप्ता, लवली सिंह, शिफू खान, खुशी गुप्ता, ज्योति सिंह, रश्मि गुप्ता, शिवानी नामदेव, अर्चना सिंह, सुशीला तोमर, आरती केसरवानी, कामनी गुप्ता, डाली गुप्ता, मंगल सेन, ममता वर्मा, सिमरन चोपड़ा, किरण दुबे, रूपाली भल्ला, खुशबू साहू, दीपक मिश्रा, जुबैर खान, रितु ताम्रकार, तनिषा वरदानी, लवली खान, अभय कश्यप, शबा खान, लता ताम्रकार, रेहान जावेद सहित पूरी टीम ने एक बड़े मंच को रीवा में पेश किया। ये अपने आप में काफ़ी बड़ी बात थी। इस पूरी टीम को ढेर सारी बधाई देनी चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से एक बड़े कलाकार को जो पूरा देश में जाना पहचाना जाता है, मुंबई में उसका एक मुकाम है, चाहे वो फिल्म इंडस्ट्री की बात की जाए या फिर छोटे पर्दे टीवी सीरियल की बात की जाए, पूरा देश उनको पहचानता, उनको रीवा लाया खुले कंठ से, जिन्होंने सराहना की। रीवा में इस तरीके का आयोजन अपने आप में काफ़ी बड़ी बात। इतनी महिलाएं इस प्रोफेशन में जुड़ी हैं, इसकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। इस टीम ने एक बड़ा कारनामा किया, माना जा सकता है निकट भविष्य में इससे भी बड़ा कारनामा ये टीम रीवा में कर सकती है।